Hey everyone welcome to my channel तो आज हम करेंगे CLASS 5 की अलजेब्रा की वर्कशीट। सबसे पहले तो बच्चे को ये पता होना चाहिए कि वेरिएबल्स और कांस्टेंट क्या होते हैं अलजेब्रा के अंदर, क्योंकि बच्चे इसी में कंफ्यूज रहते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक वर्कशीट बनाई है जिसमें मैंने यहाँ पर अलजेब्रा के एक्सप्रेशन लिखे हैं बी प्लस ट्वेल्व। तो आपको पता होना चाहिए कि जो हम A B C D E F G हम पढ़ते हैं जी तक, वो क्या होती हैं, वो आपके सारे क्या होते हैं, वेरिएबल्स होते हैं। और जितने भी आपके न्यूमेरिक नंबर्स होते हैं, न्यूमेरिक नंबर्स मीन्स जो मैथ के नंबर होते हैं वन टू थ्री, वो क्या होते हैं आपके सारे कॉन्स्टेंट्स होते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ बी प्लस ट्वेल्व, तो बी आपका क्या हो गया वेरिएबल और कॉन्स्टेंट हो गया आपका twelve. N plus eight, N variable है और एट कॉन्स्टेंट है। A plus B plus five, A और बी आपका वेरिएबल है और फाइव कॉन्स्टेंट है। फोर ओवर एम, फोर आपका कांस्टेंट है और एम जो है आपका वेरिएबल है। एम ओवर फोर, एम क्या है आपका वेरिएबल है और फोर आपका कांस्टेंट है। Two B C plus eight, so B C क्या है आपकी वेरिएबल और टू और एट आपका हो गया कांस्टेंट, ठीक है। देन आपकी बात आती है x plus six, x plus में एक्स क्या है वेरिएबल है और सिक्स क्या है कांस्टेंट है। Two by three A plus B, two over three क्या हो गया कांस्टेंट हो गया और ए और बी आपका वेरिएबल हो गया। एक्स प्लस सिक्स, एक्स क्या है आपका वेरिएबल है और सिक्स क्या है आपका कांस्टेंट है। नाइनटीन माइनस जी, नाइनटीन आपका कांस्टेंट है और जी आपका वेरिएबल है। Twelve over A minus B, twelve आपका कांस्टेंट हो गया और ए और बी आपका वेरिएबल हो गया। Then zero point three plus x, तो जीरो पॉइंट थ्री आपका कांस्टेंट हो गया और एक्स आपका वेरिएबल हो गया। सिक्स पी, सो पी आपका वेरिएबल है और सिक्स आपका कांस्टेंट है। Three minus M, so M आपका वेरिएबल है और थ्री आपका कांस्टेंट है। तो ये आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने ये बेसिक वर्कशीट बनाई थी। नेक्स्ट आपका होता है कि आपको ये पता होना चाहिए भाई एक्सप्रेशन किसे कहते हैं और इक्वेशन किसे कहते हैं, क्योंकि अलजेब्रा में आपको ये टर्म सुनने को मिलेंगी, इस वजह से ये वर्कशीट बनाई गई है बेसिकली आपके लिए। अब देखो मैंने फर्स्ट में लिखा है कि ये इक्वेशन है, क्यों लिखा है। सबसे पहले देखो four x plus seven equals twenty three, मैंने इसको इक्वेशन लिखा है और एक्स स्क्वायर माइनस फाइव इसको एक्सप्रेशन लिखा है, किस बेस पे लिखा है आपको ये पता होना चाहिए। अगर मेरे पास L H S left hand side और राइट हैंड साइड गिवन है तो ये क्या होगी आपकी इक्वेशन होगी। ये कैसे मुझे पता चला कि मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड है, क्योंकि बीच में इक्वल का साइन है। अगर इक्वल का साइन आ जाता है बीच में तो मेरी इस साइड ये जो होती है ये वाली साइड ये मेरी लेफ्ट हैंड पे पड़ती है, इसको मैं लेफ्ट हैंड साइड बोलती हूँ, और ये मेरे राइट हैंड पे पड़ती है इसलिए मैं इसको राइट हैंड साइड बोलती हूँ। जब भी आपके पास इस तरह के कोई एक्सप्रेशन होगा, जब भी आपके पास कोई भी इस तरह की इक्वेशन होगी, इसको हम इक्वेशन बोलेंगे, एक्सप्रेशन नहीं बोलेंगे, क्योंकि आपके पास दो साइड है इसमें, एल एच एस और आर एच एस। अगर हम बात यहाँ पर करें तो यहाँ पर मेरे पास कोई साइड नहीं है, सिर्फ एक इक्वेशन दी हुई है एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, तो ये आपका क्या हो जाता है एक्सप्रेशन कहलाता है, ठीक है। अब ये वाली बात करें three P equals P plus three C thirty six, तो ये क्या है आपकी इक्वेशन है क्योंकि बीच में इक्वल आ गया। Three M minus two equal M plus six, तो ये आपकी इक्वेशन है। E over four equals fifteen equation, thirty five equals four D minus one equation, three x equal twenty one equation, B plus three expression, four minus three y expression, C minus y equals twenty one equation.
Five x minus sixteen expression, eleven minus two x expression, x x plus five over six equal eleven equation, five x over eleven plus twelve this is your expression, and two x minus three over seven that is your expression. Okay, so इस तरीके से आपको क्या करना है, इक्वेशन और एक्सप्रेशन में डिफरेंस मालूम करना है। यहाँ पर भी आपको क्या गिवन है, यहाँ पर भी आपको, तो इसमें भी आपको क्या बताना है, अलजेब्रा और एक्सप्रेशन बताना है, ठीक है। एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन है या इक्वेशन है, लेकिन इस बार आपके पास सेंटेंसेस गिवन है, यहाँ पर इक्वेशन गिवन नहीं है, तो यहाँ पर हम कैसे बताएंगे difference between six and twice a number. तो ये क्या है आपका एक्सप्रेशन है, और one third of n is five, यह क्या है आपकी इक्वेशन है। तो मैं कैसे बता रही हूँ, इसलिए बता रही हूँ क्योंकि यहाँ पे is given है। जैसे ही आपकी, अ, किसी भी सेंटेंस में is given हो जाता है तो ये पता चल जाता है कि भाई ये दो साइडेड इक्वेशन है, that means left hand side और राइट हैंड साइड गिवन है इसमें। सो that's why ये क्या है हो गई आपकी इक्वेशन, क्योंकि हमने अभी इससे पहले वाली वर्कशीट में पढ़ा है कि जब आपके पास एल एच एस और आर एच एस होता है तो वो क्या है आपकी, वो आपकी इक्वेशन कहलाई जाएगी, ठीक है। सो इसलिए ये इक्वेशन है। Six more than a number, तो ये क्या है आपकी एक्सप्रेशन है, यहाँ पर इज नहीं आ रहा है। Twenty seven is, so is आ गया, तो ये क्या है आपका इक्वेशन है। The quotient of thirty six and the sum of x and four, ये एक्सप्रेशन है। The product of a number and twelve expression, ten is, that means ये आपका इक्वेशन है। The sum of u and five is, ये क्या है आपकी इक्वेशन है। Twelve decrease by seven expression, twice a number less than eight is, is your equation. Five added to a is equation. Seventeen subtracted by m is equation. The product of a and three decreased by eight, ये आपकी एक्सप्रेशन हो गई। The quotient of twelve and y is, ये क्या हो गई इक्वेशन हो गई। The sum of two and x क्या हो गया एक्सप्रेशन हो गया। सो, इस तरीके से क्या कर सकते हैं आप, ये आपको सबसे पहले ये बेसिक वर्कशीट थी, उसके बाद मैं step by step worksheets upload करूंगी ताकि आपको कोई भी परेशानी ना हो जब आप अलजेब्रा पढ़ रहे हो। स्पेशली जब हम फिफ्थ क्लास में अलजेब्रा स्टार्ट करते हैं तो हमें बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मैं आपकी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकूं। तो ये एक बेसिक वर्कशीट थी जहां पे आपको अलजेब्रा की जो टर्म्स हैं वो आपको पता होनी चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होंगी। अगर आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Bye bye.